उत्यपदीश की पिर्ताबगण जिले में मन में होसला और लगन हो तो कोई भी काम नामुनकिन होता है ऐसा ही कुछ कर दिखाया है फिल्म जगत में अपने एक्टिंग का लोहा मनवा रही पिर्ताबगण जिले के लचमरपूर भिकास खन के अंधिगत आने वाले हंडोर गाउं जहां पर दुफेहर में भीम की पतनी हिडवना का घरता इसी गाउं के छोटे से गलियारे से निकल क और मुंबई के सिनेमा घरों की पैचान बन चुकी पूब प्रधान स्वर्गियत जैकरन सींग की सुपुत्री रस्मी सींग की प्रारमी सिच्चा आर्मी स्कूल जवलपुर्वा गाउं की चिल्डेन पैरडाइज स्कूल से पढ़ने के बाद आगे की पढ़ाई के लिए जहां से उन्होंने अमेठी उनिवस्टी से बीजी एमसी की परिच्चा में ट्वाप किया जिसके बाद कॉलिज की तरफ से कराय जा रहे है डाबर गुलावरी प्रतियोगता में भाग ले अपना इस्थान सुनच्चित करने के साथ ही मिस यूपी 2009 का भी खिताब अपने न मैं गाग बेन प्रताब से यह बताइए जो रस्मी सिंगी है वापी क्या लगती थी है अप लोग का जो उनका बच्पना रहा वो किस तरीके से रहा जो पढ़ाई लिखाई रही क्या उनकी कैसा उनका बच्पना जो है शुवाती सिछा उनकी भाईया जैसे और से दूए मैं अधेश ले उनकी सुरुवाती सिछा जो है जबलतुर में हुई उसके बात कुस दिनों बात जब उनका ट्रांसफर हुआ तो जो है उसम नोइडा में भी सिछ्थ हुए नोइडा में सिछ्थ होने की बात पर है लिखाई वही से वही से उनकी फिलमेकिंता कोर्स दी और दूसरी छोरियां छोरों से कम नहीं होती आने वाली होती है पाहली फिल्म लगभग आज से देड़ वूर्वर्स दूर हो जूने आई थी तो एवाट के लिए आवाट के लिए आवाट तो जो है अभी हाल ताज में उतना आएडिया नहीं है लेकिन एक जो है सबस पहल से दो हजार नौ में इनको जैनिकों परताबगर जनपत के हंडवर अमसभा में खड़ा हो है यहां एक रश्मी फिल्म जगक में अपना नाम रोशन की है जिससे हमारा परताबगर गाववानित हो रहा है आज हम उनके परिवार के चाचा के साथ ख़यों के हम भाता करना चा सब्सक्राइब करता है रस्मी ने जो है यंदिये किया हुआ है फिल्मेकिंग का क्पोर्स किया हुआ है और सुगाते है